आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है यूकैरियोटिक कोशिका के केवल जीवित अंगों को लिखिए। तो आपको प्रश्न में बताया गया या पूछा गया है कि यूकैरियोटिक कोशिका के जीवित अंगों को लिखिए। अब ये जो यूकैरियोटिक कोशिका होती है ये क्या होती है? तो हमारी जो कोशिकाएँ होती हैं वह दो प्रकार की होती हैं, एक होती है प्रोकैरियोटिक और दूसरी होती है यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक का अर्थ होता है कि वह कोशिकाएँ या वह कोशाएँ जिनमें हम देखेंगे क्या, जिनमें हम देखेंगे कि केंद्रक जो होगा वो आधुनिक प्रकार का या पूर्ण विकसित होगा। तो जहाँ पर केंद्रक पूर्ण विकसित हो या केंद्रक पर केंद्रक कला उपस्थित हो, उस कोशिका को हम कहते हैं यूकैरियोटिक कोशिका। और जहाँ पर ये केंद्रक पूर्ण विकसित नहीं होता या प्रारंभिक प्रकार का या केंद्रक केंद्रक कला के बिना होता है, उसे हम कोशिका को कहते हैं प्रोकैरियोटिक कोशिका। तो ये हो गई यूकैरियोटिक कोशिका। अब बात करते हैं यूकैरियोटिक कोशिका के जो जीवित अंग होते हैं। तो किसी भी यूकैरियोटिक कोशिका में, चाहे वह पादप हो या जंतु हो, उसमें आपका केवल क्या होता है, कोशा भित्ति और जो हमारी रसधानी होती है या वैक्यूल होती है, इसकी जो कला होती है जिसे हम टोनोप्लास्ट कहते हैं, ये केवल मृत अंग होते हैं। तो सबसे पहले बात कर ले मृत अंग की। तो किसी भी कोशा में मृत अंग कौन से होते हैं? एक होती है कोशिका की कोशा भित्ति, कोशा भित्ति, और दूसरी होती है टोनोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट जो कि रसधानी की कला होती है। तो ये दोनों आपके कोशा में मृत अंग होते हैं। इसके अतिरिक्त सभी अंग, सभी अंग का मतलब है आपकी कोशा कला, कोशा कला, उसके बाद आती है केंद्रक, फिर आते हैं दूसरे कोशिकांग और हम क्या कहेंगे, कोशा द्रव। अब ये जो कोशिकांग हैं इनमें आपके सभी कोशिकांग आ जाएँगे, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया यदि आपकी पादप कोशिका है ये तो इसमें आएँगे लवक, फिर इसमें आएँगे गोल्जी काय, उसके अतिरिक्त यहाँ पर आएँगे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
और यहाँ पर आपके जो दूसरी सूक्ष्म बॉडी होती है या सूक्ष्म काय होते हैं वह भी आएँगे, तो यहाँ पर सूक्ष्म काय भी आएँगे। इसके अतिरिक्त राइबोसोम भी आएगा, राइबोसोम इत्यादि। तो ये वो सारे पार्ट हैं या वो सारे अंगक हैं कोशिका के जो जीवित होते हैं। तो आपकी कोशिका में जीवित अंग होते हैं, कोशिका कला, केंद्रक, कोशिकांग और कोशाद्रव। और इन सभी को मिलाकर हम कहते हैं, इन सभी को मिलाकर हम कहते हैं प्रोटोप्लाज्म। तो इन सभी को मिलाकर हम कहते हैं प्रोटोप्लाज्म, या कोशिका का जो भी जीवित भाग होता है उसे कहा जाता है प्रोटोप्लाज्म। तो ये हैं आपके कोशिका के जीवित अंग और ये हैं आपकी कोशिका के मृत अंग। कौन सी कोशिका? यूकैरियोटिक कोशिका। आशा करते हैं आपको प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।